नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और जो ये क्वेश्चंस होने वाले हैं चैप्टर का नाम है lifelines of national economy. तो इसके हम लोग 40 MCQs डिस्कस करेंगे और कहीं ना कहीं आपका पूरा चैप्टर का रिवीजन यहाँ से हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया, in India roads are classified into how many classes according to their capacity. तो देखिए कैपेसिटी के हिसाब से जो रोड्स हैं भारत में वो कितने टाइप में डिवाइडेड हैं, या ये कह सकते हैं कितने टाइप में उनको क्लासीफाई किया गया है, तो ये किया गया है सिक्स टाइप्स में। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be the correct answer of question number one. Question number two पे आएंगे। टू सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following project was launched by government. तो देखिए गवर्नमेंट ने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया और क्या लॉन्च किया था कि लिंक करेंगे किसको किसको, दिल्ली को, कोलकाता को, चेन्नई को, मुंबई को। ठीक है, तो इन इन चारों स्टेट्स को, इन इन चारों जगहों को, इन चारों प्लेसेस को लिंक करने के लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। आपको बताना है उस प्रोजेक्ट का नाम क्या था और उस प्रोजेक्ट में याद रखना है कि सिक्स लेन का हाईवे क्रिएट किया जा रहा था। तो इसको क्या कहा गया, तो this project was called golden quadrilateral. ठीक है, तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल में आप लोग याद रखिएगा कौन कौन से प्लेसेस हैं, तो दिल्ली है, कोलकाता है जो कि वेस्ट बंगाल की कैपिटल है, चेन्नई है और साथ ही साथ मुंबई है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री से पहले यहाँ पर नॉर्थ साउथ कॉरिडोर और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के बारे में भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। नॉर्थ साउथ कॉरिडोर किसको किसको लिंक करता है, तो श्रीनगर से स्टार्ट होता है, क्योंकि नॉर्थ में आप देखेंगे तो श्रीनगर है जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है, और साथ ही साथ कन्याकुमारी साउथ में। तो श्रीनगर से लेके कन्याकुमारी तक हमारा कौन सा कॉरिडोर है, नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है। और ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर कहाँ पे है, तो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर स्टार्ट होता है ईस्ट मतलब सिलचर, तो सिलचर असम में है, ये हमारा ईस्टर्न मोस्ट पार्ट हो जाएगा ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर का। और वेस्टर्न मोस्ट पार्ट क्या हो जाएगा, पोरबंदर हो जाएगा जो कि गुजरात में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए क्या कहा गया, highway projects are been implemented by National Highway Authority of India. तो देखिए जितने भी हाईवे प्रोजेक्ट्स होते हैं वो कौन इंप्लीमेंट करता है, तो वो इंप्लीमेंट करता है एन एच ए आई, जिसको कहा जाता है National Highway Authority of India. बिल्कुल सही है, तो इसमें ट्रू ऑप्शन हो जाएगा, that is the correct, this is the correct statement. Question number four पे आते हैं। फोर्थ में देखिए क्या कहा गया, which of the following lays and maintains national highways. तो देखिए नेशनल हाईवे को ले करने का काम, मेंटेन करने का काम किसका है, ये आपसे पूछा गया है, तो ये करता है C P W D. C P W D कौन सी संस्था है, तो इसको कहते हैं सेंट्रल पब्लिक वेलफेयर डिपार्टमेंट। ठीक है, वर्क डिपार्टमेंट, वेलफेयर नहीं होता, central public work department, P W D जैसे पब्लिक। ठीक है, तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, इसमें आंसर हो जाएगा सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। तो C P W D is the correct answer. Question number five पे आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया, the historical Sher Shah Suri Marg is called dash between Delhi and Amritsar. तो देखिए शेरशाह सूरी जो मार्ग है वो कहाँ से कहाँ तक बीच में है, तो वो है दिल्ली से लेके अमृतसर के बीच में, और उसको कहा क्या जाता है, तो एन एच वन मतलब नेशनल हाईवे वन दिया है ऑप्शन में, नेशनल हाईवे टू दिया है, थ्री दिया है और फोर दिया है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है, ए ऑप्शन सही है, means this is national highway one.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए क्या कहा गया, which of the following road links a state capital with different district headquarter. तो देखिए स्टेट कैपिटल को अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर से कौन कनेक्ट करती है, तो ये कनेक्ट करती है स्टेट हाईवेज। तो स्टेट हाईवे का काम ये होता है कि एक ऐसी रोड है जो स्टेट कैपिटल को डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से कनेक्ट करती है। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर सेवन में, the state highways roads are constructed and maintained by state public work department PWD। ठीक है, तो इसको एसपीडब्ल्यूडी बोला जाए, ठीक है, या पीडब्ल्यूडी बोला जाए, बात एक ही है। तो यहाँ पर क्या कहा गया, जो स्टेट हाईवेज होते हैं उनको कंस्ट्रक्ट करने का काम, उनको मेंटेन करने का काम किसका है, पीडब्ल्यूडी का है या एसपीडब्ल्यूडी का है। ठीक है, चाहे वो स्टेट हो चाहे वो यूनियन टेरिटरी हो, ये बात बिल्कुल सही है। तो इसमें ट्रू ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट पे आएंगे question number eight, district road connect the district headquarter with other places of the district which are maintain by the dash. देखिए आपको बताना है डिस्ट्रिक्ट रोड जो है वो करती क्या है, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को वो कनेक्ट करती हैं, ठीक है, किसके साथ कनेक्ट करती हैं और अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के साथ वो कनेक्ट करती हैं। अब आपको बताना क्या है कि डिस्ट्रिक्ट रोड को मेंटेन करने का काम किसका है, तो डिस्ट्रिक्ट रोड को मेंटेन करने का काम होता है जिला परिषद का। ठीक है, तो इसमें सी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। नाइन्थ में देखिए क्या कहा गया, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। तो देखिए एक स्कीम आई थी जिसको कहा गया प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। अब इसने क्या है, इस स्कीम में क्या था, special provisions are made so that every dash in the country is linked to a major town in the country by all season motorable road. तो देखिए इसमें किया क्या गया था कि सारे विलेजेस को, मतलब जो जो विलेजेस हैं पूरे भारत में, उनको कनेक्ट करने का काम किया गया था। किसके साथ में, इनको कनेक्ट करना था मेजर टाउन, जैसे जो भी उसके आसपास में टाउन हो, सबसे मेजर सबसे बड़ा कोई टाउन हो, तो उसके साथ कनेक्ट करने का काम किसका है। तो ये जो स्कीम थी ये इसके थ्रू एक रोड बनानी थी, मतलब रोड्स बननी थी अलग अलग जगह पे, अलग अलग टाउन्स में, अलग अलग विलेजेस में अलग अलग रोड बननी थी जो कि टाउन से कनेक्ट करेगी उस विलेज को। और कैसी रोड बननी थी, मोटरेबल रोड बननी थी जो साल भर, मतलब सारे सीजन्स में काम करती रहे, वो कभी भी ख़राब ना हो। तो इसमें ए ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए क्या कहा गया, which of the following statement is correct about B R O. अब बी आर ओ क्या है, तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है बी आर ओ। ठीक है, इसमें देखिए क्या कहा गया, पहला स्टेटमेंट दिया गया है B R O is a government of India undertaking that constructs and maintain roads in bordering areas of the country. तो देखिए जो बॉर्डरिंग एरियाज़ हैं कंट्री में, जैसे जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे, अरुणाचल प्रदेश में देखेंगे, ठीक है, तो नेपाल के पास देखेंगे, तो ये सब जो एरियाज़ हैं ये बॉर्डर एरियाज़ हैं। यहाँ पे जो रोड बनती हैं वो कौन क्रिएट करता है, वो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट करता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया है। ठीक है, सेकंड में कहा गया this organisation was established in 1960 for the development of roads of strategic importance in the northern and north eastern border areas. तो देखिए ये जो बी आर ओ है ये कब इस्टेब्लिश किया गया था, तो 1960 में इस्टेब्लिश किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना, आपसे पूछा जा सकता है कि बी आर ओ का इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, तो 1960 में हुआ।
और क्यों हुआ था? क्योंकि जो भी नॉर्दर्न एरियाज़ हैं हमारे, मतलब जैसे जम्मू कश्मीर है, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, north eastern boundary border areas हैं, उनमें जो रोड्स होती हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, कहीं ना कहीं सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जो भी सामान पहुंचाना होता है, जो भी आर्म्स एंड एम्यूनिशंस पहुंचाने होते हैं ड्यूरिंग वॉर, तो इसी रोड से ही पहुंचाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया है, तो ए और बी दोनों स्टेटमेंट सही हो गए। थर्ड स्टेटमेंट में क्या दिया गया, these roads have improved accessibility in area of difficult terrain and have helped in the economic development of these area. तो देखिए ये सिर्फ अगर देखा जाए तो वॉरफेयर में ही नहीं काम आती हैं, कहीं ना कहीं जो नॉर्दर्न रीजन्स हैं, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स हैं, ये कहीं ना कहीं आ, मतलब इन सब जगहों पे आ, साल भर के लिए हर चीज़ पॉसिबल नहीं होती। जैसे हो सकता है कोई जगह ऐसी होगी जहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है, कोई ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता है या स्नोफॉल होता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि कहीं ना कहीं एक्सेसिबिलिटी जो होती है, कनेक्टिविटी जो होती है वो टूट जाती है। तो इसीलिए बी आर ओ क्या करती है, इन सब रोड्स को मेंटेन करती है, क्योंकि इनका जो काम करने का तरीका होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जो रोड्स हैं ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी मदद करती हैं उस एरिया के। ठीक है, तो इसमें ए, बी और सी तीनों ही ऑप्शन सही हो जाएंगे। इसका आंसर तो सही है ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि पूछा गया था कौन सा करेक्ट है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन में कहा गया which type of roads are made of cement, concrete और इवन बिटुमेन ऑफ कोल। तो देखिए सीमेंट, कंक्रीट और बिटुमेन ऑफ कोल से जो रोड बनती है उस रोड को क्या कहा जाता है, तो that is called metalled road. तो इसको कहा जाएगा metalled road. Question number twelve पे आते हैं। ट्वेल्थ में कहा गया है which of the following is principal mode of transportation for freight and passengers in India. तो देखिए जो प्रिंसिपल मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, मतलब प्रिंसिपल मोड कह सकते हैं जो मेन मोड है ट्रांसपोर्टेशन का, फ्रेट मतलब कह सकते हैं जो भी सामान होता है, लगेज जो भी होता है उसको मूव कराने का या ट्रेड का, और साथ ही साथ पैसेंजर्स का, वो आपको बताना है कौन सा है। तो ये आपका है रेलवेज़। तो आप लोग ने देखा होगा रेलवे जो होती हैं दो तरीके की होती हैं। तो एक तो होती है पैसेंजर ट्रेन जिसमें यात्री एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, और दूसरी जो आप लोग ने देखी होगी जिसको मालगाड़ी कहते हैं, मतलब गुड्स ट्रेन होती है, मतलब वो गुड्स जो होते हैं वो एक जगह से दूसरे जगह तक भेजे जाते हैं। तो कहीं ना कहीं जो ये रेलवे का ही ये काम है, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया the Indian Railways is largest public sector unit in the country. तो देखिए कंट्री में जो सबसे बड़ी पीएसयू है वो कौन सी है, इंडियन रेलवेज है। The first train steamed off from Mumbai to Thane. पहली जो ट्रेन चली थी याद रखिएगा मुंबई से थाने के बीच में चली थी, और कब चली थी, 1853 में चली थी। आपको ये ईयर भी याद रखना है। और कितने किलोमीटर के लिए वो ट्रेन चली थी, तो 34 किलोमीटर के लिए वो ट्रेन चली थी। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। The Indian railway is now organise into how many zones. तो देखिए अगर NCERT देखेंगे तो नंबर ऑफ जोन्स जो दिए हुए हैं वो है 16 जोन्स, लेकिन अगर आज प्रेजेंट की बात करें 2022 की बात करें तो इस समय जो रेलवे के टोटल जोन्स हैं वो कितने हैं, 19 जोन्स हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे। फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए, Broad gauge has a length of dash. तो ब्रॉड गॉज देखिए तीन दो तरीके की मेनली गॉज आप देखेंगे, वैसे तीन होती हैं गॉज, एक ब्रॉड गॉज होती है, नैरो गॉज होती है और मीटर गॉज होती है, ठीक है। तो ब्रॉड गॉज की जो लेंथ होती है वो कितनी होती है, 1.676 मीटर होती है, ठीक है। अगर मीटर गॉज की देखेंगे तो 1 मीटर होती है और नैरो गॉज की देखेंगे, चलिए नैरो गॉज की आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि नैरो गॉज जो होती है, ठीक है, नैरो गॉज जो रेलवे लाइन होती है उसकी लेंथ क्या होती है, ठीक है, उस गॉज की लेंथ क्या होती है आपको इस क्वेश्चन में बताना है। चलिए एक कमेंट में आप लोग ये लिख के बताइएगा कि नैरो गॉज में जो लेंथ होती है नैरो गॉज की वो क्या होती है, ठीक है। नेक्स्ट पे आएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Next question is question number 16, which transport network is a new arrival of transportation map of India, ठीक है। अब देखिए ट्रांसपोर्टेशन मैप जो है भारत का, उसमें देखेंगे सबसे पहले से ही रेलवे रहा है, रोडवेज़ रहा है, एयरवेज़ भी आ चुका था, लेकिन जो पाइपलाइन सिस्टम है, पाइपलाइन जो नेटवर्क है, ये बिल्कुल नया है, ठीक है। तो हम लोग इसको यहाँ पे रखेंगे कि ये बिल्कुल न्यू अराइवल है किसमें, ट्रांसपोर्टेशन मैप ऑफ इंडिया में। तो इसमें डी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। होता क्या है, कोई भी चीज़, जैसे मान लीजिए कोई भी लिक्विड है उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करना है, जैसे ऑयल हो गया, ठीक है, पेट्रोलियम हो गया, तो इन सबको ट्रांसपोर्ट करने का काम किससे आजकल होता है, पाइपलाइन से ही तो होता है। नेक्स्ट पे आते हैं question number 17, dash can also be transported through pipeline when converted into slurry. देखिए सॉलिड जो होता है पाइपलाइन से जरूरी नहीं कि हम लोग सिर्फ लिक्विड और गैस ही ट्रांसपोर्ट कर सकें, याद रखिएगा पाइपलाइन से सॉलिड भी ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, लेकिन कैसे, उस सॉलिड को पहले स्लरी के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाए। स्लरी एक तरीके का लिक्विड है, ठीक है, सॉलिड को पहले लिक्विड के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, स्लरी उसकी बना सकते हैं, ठीक है। स्लरी मतलब ये कह सकते हैं उसको लिक्विड, लिक्विफाई, लिक्विड, लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं, फिर उसको क्या किया जाता है, एक दूसरी जगह तक ट्रांसफ़र कर दिया जा सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सॉलिड जो है उसको पहले आप स्लरी में कन्वर्ट करिए और फिर स्लरी में कन्वर्ट होने के बाद वो पाइपलाइन के थ्रू ट्रांसफ़र किया जा सकता है एक से दूसरी जगह तक। यहाँ पे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट नेटवर्क्स दिए गए हैं पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन के, जैसे यहाँ पे असम से लेके कानपुर तक दिया हुआ है, ऑयल फील्ड है, ठीक है, ये एक पाइपलाइन हो गई। आपकी दूसरी पाइपलाइन दी है सलाया जो कि गुजरात में और वहाँ से लेके जालंधर तक। तीसरी पाइपलाइन दी है हजीरा जो कि गुजरात में और वहाँ से लेकर कहाँ तक, जगदीशपुर जो कि बनारस के पास में वहाँ तक। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पाइपलाइंस हैं जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं identify the correct statement about waterways. अब वाटरवेज मतलब शिप्स हो गई, पानी के जो जहाज़ होते हैं उसके बारे में बात करी गई है, उससे रिलेटेड कौन सी बात यहाँ पर सही है। Waterways are cheapest means of transport, बिल्कुल ठीक है, वाटरवेज जो होते हैं दे आर चीपेस्ट, सबसे सस्ते मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते हैं। They are most suitable for carrying heavy and bulky goods. तो देखिए जब एक कंट्री से दूसरी कंट्री तक ट्रेड करना होता है, ट्रांसपोर्टेशन करना होता है और बहुत ज़्यादा भारी मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन करना होता है, तो उसके लिए रो रोडवेज से तो कर नहीं सकते, एयरवेज बहुत ज़्यादा महंगी हो जाएगी, तो क्या करते हैं उसके लिए हम लोग वाटरवेज को यूज़ करते हैं। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया है।
थर्ड में कहा गया it is fuel efficient and environment friendly mode of transport. देखिए ये फ्यूल एफिशिएंट भी होता है और साथ ही साथ इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी होता है। तो ये तीनों स्टेटमेंट जो दिए गए हैं, अ, वाटरवेज से रिलेटेड बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। तो D is the correct answer of question number 18। Nineteenth पे आते हैं। नाइनटीन में कहा गया railway line has been extended from Banihal to Baramulla in Kashmir valley. तो देखिए आज अगर देखा जाए तो रेलवे लाइन हर जगह पहुंच चुकी है, यहाँ तक कि बनीहाल से लेके बारामूला जो कि कश्मीर वैली में है वहाँ तक भी रेलवे लाइन बिछ चुकी है। तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है इसका। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया, the Ganga river between Allahabad and Haldia. देखिए इलाहाबाद से लेके हल्दिया तक का अगर नेटवर्क देखेंगे तो वाटरवे का नेटवर्क है, आपको बताना है कौन से वाटरवे से कनेक्ट किया जाता है। तो एन डब्ल्यू वन मतलब national waterway 1, national waterway 2, national waterway 3 या नेशनल वाटरवे 4। तो अगर देखा जाए इलाहाबाद से हल्दिया तक जो कनेक्शन है that is through national waterway 1, तो इसको एन डब्ल्यू वन कहते हैं। अब देख लीजिए बाकी और भी नेशनल, अ, वाटरवेज दिए गए हैं, जैसे एन डब्ल्यू टू देखेंगे तो ये ब्रह्मपुत्रा रिवर, अ, के बीच में है, मतलब ब्रह्मपुत्रा रिवर पे है और कहाँ से कहाँ तक है, सदिया से लेके धुबरी तक है, ठीक है। एन डब्ल्यू थ्री देखेंगे तो वेस्ट कोस्ट कैनाल जो कि केरल में है, कोटा पुरमा कोल्लम, तो इन सबको कनेक्ट करता है कहीं ना कहीं। इसके बाद अगर देखा जाए एन डब्ल्यू फोर की बात की जाए तो गोदावरी और कृष्णा रिवर्स पे है, स्ट्रेचेस पे है, ठीक है। किसको किसको कनेक्ट करता है तो काकीनंदा पुडुचेरी स्ट्रेच कैनाल्स इन सबको कनेक्ट, मतलब इन सबसे पास होता हुआ निकलेगा। इसी तरीके से एन डब्ल्यू फाइव है जो कि रिवर ब्राह्मणी पे है, along Metai river, delta channels of Mahanadi and Brahmani rivers, तो इन सबको कनेक्ट करने का काम एन डब्ल्यू फाइव करेगा। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट में कहा गया what percent of countries trade volume, 60%, देखिए 68% जो वैल्यू है उस ट्रेड की जो वैल्यू है 68% है, और आपको बताना है कितना परसेंट वॉल्यूम सी से ट्रेवल किया जाता है, कंट्री का ट्रेड कितना परसेंट ट्रेड सी के थ्रू होता है, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो कंट्री का कितना परसेंट ट्रेड सी के थ्रू होता है, तो 95% जो ट्रेड होता है वो सी के थ्रू होता है। 98.5% तो वॉल्यूम के हिसाब से है, लेकिन वैल्यू के हिसाब से कितना है, 68% वैल्यू के हिसाब से है, जो कि किससे ट्रांसपोर्ट होता है, सी से ट्रांसपोर्ट होता है। क्वेश्चन 22 पे आते हैं, with a long, with a long coast line of 7516 kilometre. देखिए ये हमारी इतनी बड़ी कोस्ट लाइन है, मतलब कोस्ट लाइन आप जानते हो कि कोस्टल स्टेट्स हैं कई सारे इधर की ओर, ठीक है। तो इतनी हमारी लंबी कोस्ट लाइन है, is dotted with dash major and 200 notified non major ports. तो देखिए भारत में अगर देखा जाए, मेनली पूछा गया कितने मेजर पोर्ट्स हैं, तो ये है 12, ठीक है। तो इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 में देखिए कहा गया कांडला इन कच्छ। देखिए कांडला एक पोर्ट है जो कि कच्छ में है, गुजरात में है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है। First port developed soon after independence, जैसे ही हम लोग इंडिपेंडेंस हुए तो ये पहला पोर्ट था जिसको डेवलप किया गया।
क्यों डेवलप किया गया था? क्योंकि पार्टीशन जब हुआ तो कराची पोर्ट किसके पास जा चुका था? पाकिस्तान के पास जा चुका था, ठीक है। अब आपको बताना क्या है, ये क्यों डेवलप किया गया? To ease the volume of trade on dash port, ठीक है। मतलब जो वॉल्यूम ऑफ ट्रेड, जो कि ट्रे, जो ट्रेड हो रहा था बहुत ज़्यादा लोड पड़ रहा था दूसरे ए, मतलब एक ये कह सकते हैं पोर्ट पे, तो आपको बताना है किस पोर्ट पे ज़्यादा लोड पड़ने लग गया था जिसकी वजह से कांडला पोर्ट को डेवलप करना पड़ा। तो ये है आपका मुंबई पोर्ट, ठीक है। तो इसमें बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। Which port is also known as Deendayal port is a tidal port. तो देखिए आपको बताना क्या है कि कौन सा पोर्ट ऐसा है जो दीनदयाल पोर्ट है और उसको दीनदयाल पोर्ट के नाम से जाना जाता है और उसको एक टाइडल पोर्ट भी कहते हैं, मतलब वो एक टाइडल पोर्ट भी है। तो ये आपका कौन सा है? कांडला पोर्ट है। तो कांडला पोर्ट को क्या कहा जाता है? दीनदयाल पोर्ट कहा जाता है, ठीक है। इसका नाम बदल गया है अब। नेक्स्ट पे आते हैं, which of the following is biggest port with spacious natural well sheltered harbour. तो देखिए सबसे बड़ा पोर्ट आपसे पूछा गया है कौन सा है और साथ ही साथ वहाँ पे spacious natural well sheltered harbour भी है, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो ये है मुंबई पोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, Jawaharlal Nehru port was planned with a view to decongest the dash port and serve as a hub port for this region. तो देखिए सिर्फ अगर देखा जाए तो कांडला को ही नहीं क्रिएट किया गया है, जो जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को भी क्रिएट किया गया है। किसके लिए? डीकॉन्जेस्ट करने के लिए, मतलब जो कंजेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया था मुंबई पोर्ट पे उसको कम करने के लिए। तो 26 में भी मुंबई पोर्ट ही इसका आंसर होगा, ठीक है, कि जवाहरलाल नेहरू पोर्ट किसके लिए करना बनाया गया, तो ये बनाया गया मुंबई पोर्ट में जो कंजेशन हो रहा था उसको कम करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 27 में आते हैं। 27 में कहा गया मार्मागांव पोर्ट, ठीक है, मार्मागांव पोर्ट गोवा में जो कि है, ठीक है, is dash exporting port of the country. This port accounts for about 50% of India's iron ore export. तो किस चीज़ के एक्सपोर्ट के लिए है मार्मागांव पोर्ट? ये है आयरन ओर के एक्सपोर्ट के लिए, ठीक है। 50% जो एक्सपोर्ट होता है आयरन ओर का, याद रखिएगा किस पोर्ट से होता है? मार्मागांव पोर्ट से होता है। नेक्स्ट में कहा गया new Mangalore port located in dash. तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है मैंगलोर है, और मैंगलोर मतलब कौन सा स्टेट हो जाएगा, तो मैंगलोर हो जाएगा कर्नाटक, ठीक है। तो कहाँ पे है मेनली पूछा गया था, new Mangalore port located in Karnataka, ठीक है। तो कर्नाटका, कर्नाटक इसका सही आंसर होगा, तो B is the correct answer. अच्छा इसमें ये भी याद रखिएगा ये किसके लिए फेमस है, तो एक्सपोर्ट ऑफ आयरन ओर के लिए फेमस है, और वो आयरन ओर कहाँ से निकलती है, कुद्रेमुख माइन से निकलती है। अगर आपसे पूछा जाए जो कुद्रेमुख माइंस हैं ये किसके लिए फेमस हैं, तो ये भी आयरन ओर्स के लिए फेमस है बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट आते हैं question number 29, Kochi is the extreme dash port located in entrance of a lagoon with a natural harbour. तो कोची कहाँ लाई करता है ये आपसे मेनली पूछा गया, तो कोची जो है ये साउथ वेस्ट पोर्शन पे लाई करता है। साउथ वेस्ट कहाँ होता है, तो ये आपका साउथ हो जाएगा, ये आपका वेस्ट हो जाएगा, तो साउथ वेस्ट इधर की ओर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सी ऑप्शन आपका सही है। तो कोची किधर है, तो कोची पोर्ट जो है वो एक्सट्रीम साउथ वेस्ट पोर्ट में लोकेटेड है, मतलब एक्सट्रीम साउथ वेस्ट में लोकेटेड है।
नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी में, moving along the east coast you would you would see the extreme southern east port of Tuticorin. तो देखिए सदर्न ईस्टर्न पोस्ट पोर्ट जो है, southern eastern south eastern port जो है वो क्या है, वो ट्यूटिकोरिन है। लेकिन आपको बताना क्या है क्वेश्चन में, वो आपको बताना है ये कहाँ पर लोकेटेड है, मतलब किस स्टेट में ट्यूटिकोरिन पोर्ट लोकेटेड है। तो ये लोकेटेड है तमिलनाडु में, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे आते हैं। थर्टी वन में कहा गया which one of the which one is the oldest artificial port of the country which is ranked next to Mumbai in terms of volume of trade and cargo. तो वॉल्यूम ऑफ ट्रेड के हिसाब से, कार्गो के हिसाब से अगर देखा जाए तो ओल्डेस्ट जो आर्टिफिशियल पोर्ट है कंट्री का, ठीक है, मुंबई के बाद, वो कौन सा है, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये है आपका चेन्नई पोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट देखते हैं कौन सा है। उससे पहले चेन्नई के बारे में एक बात समझ लीजिए कि चेन्नई के बारे में कहा क्या गया कि ओल्डेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट तो है ही है, और साथ ही साथ मुंबई के बाद सबसे ज़्यादा ट्रेड कहाँ से होता है, चेन्नई से होता है। थर्टी टू में कहा गया भी, देखिए आप लोग ने एक पिक्चर भी देखी होगी चेन्नई पे, वहाँ पर पुष्पा पिक्चर जो है उसमें दिखाया भी गया है चेन्नई पोर्ट के बारे में थोड़ा सा। वहाँ पे जाते हैं, वो जो सैंडलवुड की लकड़ियाँ हैं उसका व्यापार करने की कोशिश वहाँ से करते हैं। तो ये सब चीज़ें असलियत में भी होती हैं, तो कहीं ना कहीं सही है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं, which of the following is the deepest land locked and well protected port. तो देखिए लैंड डीपेस्ट मतलब सबसे गहरा लैंड लॉक पोर्ट कौन सा है, और वेल प्रोटेक्टेड मतलब सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन इसी पोर्ट को है, सबसे ज़्यादा प्रोटेक्टेड यही पोर्ट है, बताना है आपको कौन सा है, ठीक है। तो यह है विशाखापट्टनम, ठीक है। तो इसमें बी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा। थर्टी थ्री में कहा गया Paradip port located in Odisha specialises in the export of dash. तो देखिए आपको पहले तो ये पता होना चाहिए जो पारादीप पोर्ट है कहाँ पर लोकेटेड है, तो ये उड़ीसा में लोकेटेड है। लेकिन ये किस चीज़ के लिए एक्सपोर्ट के लिए फेमस है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये फेमस है आयरन ओर के एक्सपोर्ट के लिए, तो इसमें बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट आते हैं identify the correct statement. Kolkata is a is an inland riverine port, बिल्कुल ठीक है, इनलैंड रिवराइन पोर्ट है ये कोलकाता, ठीक है। This port serves a very large and rich hinterland of Ganga Brahmaputra basin, ये भी ठीक है। Being a tidal port it requires constant dredging of Hooghly Hooghly, ये भी सही है। तो इसमें तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, D option is correct, all of the above. Next आते हैं थर्टी फिफ्थ में, देखिए क्या कहा गया, Haldia port was developed as subsidiary port. अब देखिए हल्दिया पोर्ट जो है उसको भी एक सब्सिडरी पोर्ट के रूप में डेवलप किया गया, ठीक है। अब यहाँ पे भी वही सेम चीज़ थी कि एक ऐसा पोर्ट था जिसपे प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, कंजेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, तो कौन सा पोर्ट क्रिएट कर दिया गया, हल्दिया पोर्ट क्रिएट कर दिया गया। आपसे पूछा है कौन सा ऐसा पोर्ट है जिसपे बहुत ज़्यादा कंजेशन बढ़ रहा था जिसकी वजह से हल्दिया पोर्ट को क्रिएट करना पड़ा, तो ये आपका है कोलकाता पोर्ट, ठीक है। कोलकाता पोर्ट पे आपका कंजेशन बढ़ा तो हल्दिया पोर्ट को क्रिएट करना पड़ा। थर्टी सिक्स पे आते हैं, which of the following is fastest, most comfortable and prestigious mode of transport. तो देखिए फास्टेस्ट है, सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल है, सबसे ज़्यादा प्रेस्टीजियस माना जाता है, तो ये कौन सा है सबको पता होगा, दिस इज़ एयरवेज, ठीक है। Next is question number thirty seven, the air transport was nationalised in, तो कब नेशनलाइज किया गया था एयर ट्रांसपोर्ट को, मतलब एयरवेज को, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो ये किया गया था नाइनटीन फिफ्टी थ्री में।
नया 38 देखेंगे, उससे पहले पवन हंस के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड जो है वो क्या करती है, helicopter provide services to ONGC in its offshore operations. तो देखिए ONGC के जो भी ऑफशोर ऑपरेशंस होते हैं वो उनको सर्विसेज प्रोवाइड करने का काम किसका है, तो पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड का है। ठीक है, जो ऐसे इनएक्सेसिबल एरियाज़ होते हैं वहाँ पर भी पहुँचाने का काम किसका है, पवन हंस हेलीकॉप्टर का ही है। ठीक है, जैसे जम्मू कश्मीर में आप देखेंगे, हिमाचल प्रदेश में देखेंगे, उत्तराखंड में देखेंगे, तो कहीं ना कहीं जो पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले करता है। क्वेश्चन नंबर 38 में कहा गया consider the two statement and identify the correct one. तो आपको बताना है इनमें दोनों में से करेक्ट कौन सा है, पहला करेक्ट है कि दूसरा करेक्ट है कि दोनों ही करेक्ट हैं। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट दिया गया digital India is is an umbrella programme to prepare India for knowledge based transformation, बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया है। सेकंड में कहा गया the focus of digital India programme is on being transformative to realise Indian talent, information technology and India tomorrow and is on making technology central enabling to change. देखिए दोनों ही इसमें स्टेटमेंट जो दिए गए हैं डिजिटल इंडिया से रिलेटेड बिल्कुल सही है। ठीक है, तो इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 39 में आते हैं, थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, which which country is the largest producer of feature films in India. तो फीचर फिल्म्स के केस में सबसे बड़ी जो प्रोड्यूसर कंट्री है वो कौन सी है, वो हमारा भारत है। नेक्स्ट पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर 40 देखेंगे। फोर्टी में देखिए क्या कहा गया, which of the following is incorrect statement. आपको बताना है कौन सा इनकरेक्ट है। तो इनकरेक्ट में देखेंगे तो पहला दिया गया world longest longest highway tunnel Atal tunnel 9.02 kilo has been build by NHAI। तो देखिए NHAI ने इसको बिल्ड नहीं किया, इसको BRO ने, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इसको बिल्ड किया है। तो इसमें ए स्टेटमेंट जो है ये आपका गलत है क्योंकि इनकरेक्ट पूछा गया था। बाकी जो तीनों स्टेटमेंट हैं ये आपके बिल्कुल सही हैं। चलिए तो अब जितने भी NCERT के एक्सरसाइज के MCQs हैं उसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, which two of the following extreme locations are connected by east west corridor. तो अभी देखिए हम लोग ने डिस्कस किया था ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर को मेनली कौन कनेक्ट करता है, तो ये आपका सिलचर हो जाएगा और पोरबंदर हो जाएगा। ठीक है, सिलचर आपका ईस्ट में आ जाएगा, पोरबंदर आपका वेस्ट में आ जाएगा। तो इसमें बी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट में कहा गया which mode of transportation reduces transshipment losses and delays. तो देखिए जो ट्रांसशिपमेंट लॉसेज होते हैं, डिलेज होते हैं, उनको रोकने का काम, उनको कम करने का काम किसका है, ठीक है, तो ये पाइपलाइंस का है। तो इसमें सी ऑप्शन जो है ये आपका सही है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में कहा गया which of the following state is not connected with HVJ pipeline. तो देखिए HVJ का मतलब क्या है, तो एच का मतलब आप देखेंगे तो एच का मतलब है हजारी, ठीक है, हजारी नहीं हजीरा, ठीक है, एच का मतलब होता है हजीरा, वी का मतलब है विजयपुर और जे का मतलब क्या है, जे का मतलब है जगदीशपुर। ठीक है, ये आपके तीनों जगह हैं जो ये कनेक्ट करते हैं HVJ pipeline को। अब ये पूछा गया है क्या कि कौन इसमें नहीं कनेक्ट करता है, ठीक है, तो देखिए इसमें आपको समझना क्या है, जो हजीरा है, ठीक है, जो एच है, एच किससे कनेक्ट होता है, एच मतलब कहाँ पे है, तो हजीरा है आपका गुजरात में, ठीक है। विजयपुर की अगर बात करी जाए तो विजयपुर कहाँ पे है, विजयपुर है मध्य प्रदेश में। और जे, जे का मतलब क्या है, जगदीशपुर, जगदीशपुर अभी बताया था थोड़ी देर पहले, वो कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में है। तो कौन कनेक्ट नहीं हुआ, तो महाराष्ट्र बचा रह गया, इसका मतलब Maharashtra is the correct answer of this question, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, फोर्थ देखेंगे, which of the following port is deepest landlocked and well protected port of east coast. ठीक है, ईस्ट कोस्ट किधर की ओर पड़ेगा, तो इस साइड पड़ेगा। ईस्ट कोस्ट आपको बताना है सबसे ज़्यादा वेल प्रोटेक्टेड है, डीपेस्ट लैंडलॉक्ड है, बताया था अभी इसका आंसर। तो इसका आंसर क्या है, विशाखापट्टनम पोर्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर फाइव में। देखिए फाइव में क्या कहा जा रहा है, फाइव में कहा गया है which one of the following is most important mode of transportation. तो सबसे इंपॉर्टेंट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आपको बताना है कौन सा है भारत में। ठीक है, तो भारत में most important mode of transportation देखेंगे वो क्या है, रेलवेज है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं एमसीक्यू का। इसमें कहा गया which of the following term, which of one of the following terms is used to describe trade between two or more countries. देखिए दो या दो से अधिक कंट्रीज़ के बीच में जो ट्रेड होता है उस ट्रेड को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं इंटरनेशनल ट्रेड। मतलब जैसे दो कंट्रीज जैसे इंडिया है और मान लीजिए ब्राज़ील है या मान लीजिए साउथ अफ्रीका है, तो इन दोनों कंट्रीज़ में जो ट्रेड होगा उसको क्या कहा जाएगा, इंटरनेशनल ट्रेड कहा जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारे कुछ क्वेश्चंस जो थे एमसीक्यूज़ के ये होते हैं कंप्लीट। और कहीं ना कहीं बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो NCERT क्वेश्चंस हैं ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग ठीक से रिवाइज़ कर लीजिए और आपका चैप्टर कहीं ना कहीं अच्छे से प्रिपेयर इसमें हो जाएगा। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं। बाकी के जितने भी वीडियोज़ हैं, बाकी के जितनी भी, अ, एमसीक्यू की प्लेलिस्ट है वो आपके डिस्क्रिप्शन पे लगा दी गई है, आप लोग उसको फॉलो कर लीजिए और सारे क्वेश्चंस उसके ज़रूर देख लीजिए। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं। Thank you very much, good bye, जय हिंद।